एक कहानी सुनाए सर। बचपन में एक कहावत आपने सुनी होगी कि नकल वही करता है जिसमें अक्ल होती है। जब हम परीक्षा देने जाते थे तो सामने वाले का देखकर हूबहू लिख देते थे तो एग्जामिनर जीरो देता था। हाँ, लेकिन हैंड राइटिंग अगर बढ़िया हो जाए तो एग्जामिनर पाँच दस मार्क्स दे देता था, समझे ना। तो यही कहानी है Vikram Vedha की। Vikram Vedha नकल की गई फिल्म है, लेकिन हैंड राइटिंग के जगह पर Hritik Raushan है। तो Hritik Raushan ऐसे ही एक बड़े एक्टर हैं, लेकिन जब भी पर्दे पर आते हैं तो कमाल तो करते हैं। और इसमें भी जब एक कहानी सुनाए सर, मज़ा आ जाता है, तालियां बजती हैं और लोगों सीटियाँ भी बजती हैं। लेकिन वही फिर आके अटक जाता है कि नकल भी करने के लिए अकल होती है, क्योंकि डायरेक्टर साहब सेम हैं कि यहाँ पे एग्जामिनर डायरेक्टर नहीं, यहाँ पे ऑडियंस है, समझे ना। और बाकी जो लिखावट है तो डायरेक्टर भी साहब भी सेम है, सिर्फ कास्ट बदला है, कहानी सेम है, सेम है, फ्रेम बाय फ्रेम है। यानी हूबहू जब नकल करोगे तो ऑडियंस तो जीरो बटा सन्नाटा तो देगी ना। लेकिन जो हैंडराइटिंग है, यानी Hritik Raushan सिनेमा हॉल में ऋतिक को देखकर ही लोग संतुष्ट होते हैं और लाजवाब क्या किरदार ऋतिक ने किया है। ऋतिक जब हाफ इंटरवल के बाद की जो ऋतिक का परफॉर्मेंस होता है लाजवाब होता है। इसके अलावा क्या बोलूँ, मुझे समझ में बार बार वही बोलना पड़ रहा है मुझे, क्योंकि एक कहानी सुनाए सर, नकल भी करने के लिए अकल होनी चाहिए। तो समझ गए ना, आपने ओरिजिनल भी देख ली होगी, मुझे लगता है कि अगर देखना चाहते हैं तो एम एक्स प्लेयर पे भी है, जाकर देख सकते हो आप लोग। और लेकिन अगर आप थिएटर Hritik Raushan के लिए जाना चाहते हैं और उनको देखना चाहते हैं, उनका एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, तो फिर थिएटर जाइए और देखिए Vikram Vedha Hritik Raushan का। लेकिन एक कहावत है, OLD Is Gold. तो बस रिव्यू यहीं पे ख़त्म करता हूँ मैं। अगर यह फिल्म ओरिजिनल होती, सेम कहानी होती, कैरेक्टर होते, Hritik Raushan का जो परफॉर्मेंस होता, तो मैं इस फिल्म को फोर स्टार देता, फोर स्टार। लेकिन क्योंकि रीमेक है तो मुझे लगता है ढाई टू थ्री स्टार बहुत है, ढाई स्टार। हाँ, radhika Apte ठीक है, एक वकील का किरदार की हैं, तो वही है, नकल करने के लिए भी अकल होती है। यानी ओवरऑल फिल्म में Hritik Raushan ही हैं, अच्छी फिल्म बनाई गई है। अगर Hritik Raushan को देखने के लिए आप थिएटर का एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो ज़रूर जाइए, वरना एम एक्स प्लेयर पर आप पहले वाले भी देख सकते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। रिव्यू को यहीं पे ख़त्म करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।